सभी साथियों को गुड इवनिंग, राधे राधे, जय हिंद। जैसा कि हम प्रैक्टिस सेट अपना कंटिन्यू कर रहे थे, अपनी प्रैक्टिस सीरीज कर रहे थे, तो प्रैक्टिस सीरीज में पी वाई क्यूज में आप सभी का स्वागत है। आप देखिए अपने पी वाई क्यूज में मिलकर अपना स्कोर चेक कीजिए, आपका कितना स्कोर है। हमने ये भी बताया था यदि इन प्रैक्टिस सेट में जितना स्कोर होगा वही सेम टू सेम आपको एग्जाम हॉल में उतना ही स्कोर देखने को मिलेगा। तो हम इस अप्रोच से अपने क्वेश्चन को सॉल्व करवा रहे हैं, प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे हैं। जैसा कि आपको सीधा का सीधा क्वेश्चन जो आप यहाँ पढ़ रहे हैं सीधा आपको एग्जाम में देखने को मिले। यदि हम गारंटी के साथ बता रहे हैं, यदि आपने 25 से 30 प्रैक्टिस सेट हमारे साथ कंटिन्यू कर लिए तो आपको सीधा जो क्वेश्चन यहाँ पे पढ़े हैं वही सीधा क्वेश्चन आपको एग्जाम हॉल में देखने को मिलेंगे। तो उसी सीक्वेंस को हम लोग आज कंटिन्यू करते हुए हम लोग ने आज चालू किया है। 2 जून 2022 में जो हमारा आया था CHSL में, 2 जून 2022 में जो प्रैक्टिस सेट आया था उसका टाइमिंग क्या थी? टाइमिंग हमारी मॉर्निंग शिफ्ट थी nine M to ten M, जो 9 से 10 एम की शिफ्ट में पूछा गया था। सेम टू सेम पेपर आज वही सॉल्व करवाएँगे और ये देखेंगे कितने सिंपल सिंपल सी अप्रोच से सॉल्व करवाएँगे और उसमें वो भी अप्रोच लेंगे और फुल डिस्क्रिप्शन लेंगे जितना उसकी नीड होगी और देखेंगे जितना पी वाई क्यू से हमारे रिलेटेड होंगे या कितने भी क्वेश्चन उससे बनते हैं जिससे हमारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं वो भी यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे और देखेंगे। तो हमने आज देखी हमारी 2 जून 2022 में जो CHSL का पेपर आया था वही आज हम कंटिन्यू करेंगे। ये क्या दिया गया है, इसमें एक मोटिवेशनल कोटेशन भी सर ने लिखा है, अगर आपने सफ़र शुरू कर ही दिया है तो बीच रास्ते में लौटने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वापस आने में मन, वापस आने में मन, वापस आने में जितनी दूरी तय होगी क्या पता मंजिल उससे भी पास हो। तो यही बताया गया है, क्या है, हमें मंजिल से भटकना नहीं है। क्या है, मंजिल से भटकना नहीं है। सीधा हमें अपनी मंजिल की तैयारी, अपनी मंजिल की तैयारी करते हुए सीधा आज का प्रैक्टिस सेट खोलते हैं। मंजिल की तैयारी अपना टारगेट को क्रैक करने के लिए सीधा आज पहला क्वेश्चन खोलते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, सभी को आंसर करना है। पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, पहला क्वेश्चन ही हमारा किससे दिया गया है, नो स्पेलिंग एरर से दिया गया है। किससे दिया गया है, नो स्पेलिंग एरर से दिया गया है। हमने आप सभी को बताया था केवल हमारे पास 40 वर्ड का पीडीएफ था, केवल 40 वर्ड हमारे ऐसे हैं जो बार बार एग्जाम में हमें देखने को मिलते हैं। उसकी वीडियो हमने इसी चैनल पर डाली हुई है। आप कोई भी एग्जाम देते हैं, यदि हमारा नो स्पेल्ड करेक्ट स्पेल्ड का एक क्वेश्चन पूछा जाता है और हमें पता है आज के एग्जामों में हमें दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, करेक्ट स्पेल्ड और मिस स्पेल्ड से, ये बता रहे हैं कि वहीं से देखने को मिलेंगे। 2 साल से अभी तक पूरी के पीडीएफ में 40 क्वेश्चन से वहीं से देखने को मिल रहे हैं। इसमें क्या दिया गया है, इसमें हमारा क्या दिया गया है, इसमें हमें बताना है किसका मीनिंग पूछा है। इसमें पूछा गया है द जोडियाक, क्या दिया गया है, जोडियक आपको सभी को पता होगा, आप सभी राशि देखते होंगे क्या है, कन्या राशि है, सिंह राशि है, मेष राशि है। तो वो जो राशि होती है, कैप्रिकॉन है, मकर है, उसी को क्या कहते हैं, उसी को जोडियक कहते हैं। सभी को पता होगा, ये हमारा डेली के डेली न्यूज़पेपर में निकलता रहता है। जब हम अपनी राशि देखते हैं तो उसी में वर्ड द हिंदू न्यूज़पेपर में आदर में जोडियक वर्ड देखने को मिल जाता है। ये हमारा नॉर्मल वर्ड है जो आम बोलचाल की भाषा में भी यूज कर दिया जाता है। जोडियक क्या किया जाता है, जोडियक, जिसकी मीनिंग क्या होती है, J O D I A C, क्या होती है, जोडियक। जोडियक मीन्स होती है राशि। तो जोडियक की मीनिंग क्या होती है, आई ए सी होती है। क्या होती है, आई ए सी होती है। बाई ए सी नहीं होती, बाई ए सी नहीं होती। क्या होती है, ये हमारी होती है आई ए सी। क्या होती है, आई ए सी होती है। क्या होती है, ये होती है हमारी आई ए सी होती है। क्या होती है, आई ए सी होती है। क्या होती है, आई ए सी होती है। तो इसमें आई ए सी आया है, यदि इसमें आई ए सी आया है तो यही आंसर सही होगा, यही आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा, इसका बी आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा, बी आंसर सही होगा। ऑप्शन सी में देखते हैं आई ए सी नहीं आया है। ऑप्शन डी में देखते हैं, ऑप्शन डी में देखते हैं इसमें भी आई ए सी नहीं आया है, आई ए सी नहीं आया है तो हमारा ये आंसर भी नहीं होगा। कौन सा आंसर सही होगा, बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्या दिया गया है, question number second. Question number second में हमें क्या बताना है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड दे दिया गया है पैरा जंबल्ड। क्या दे दिया गया है, पैरा जंबल्ड। तो हमने बताया था पैरा जंबल्ड को क्वेश्चन को सॉल्व करने में स्टूडेंट के पसीने आ जाते हैं। उस टाइम पे आपको क्या है, खेल खेल में अपना पैरा जंबल्ड सॉल्व कर देना है। बस सिंपल सी उसकी क्या होती है, अप्रोच होती है। यदि सिंपल सी आपको ट्रिक पता है तो आप सिंपल से अपने आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसमें क्या दिया गया है, इसमें हमारा दिया गया है पहला हमारा सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है टू एस्ट्रोनॉमर से। किससे, टू एस्ट्रोनॉमर से, जिसका नेम दिया गया है Johannes Kepler from Germany. Johannes Kepler थे और गैलीलियो, दोनों दो लोगों के नाम दिए गए हैं। नेक्स्ट हमारा दिया गया है कॉपरनिकस। किससे स्टार्टिंग हो रही है, कॉपरनिकस से स्टार्टिंग हो रही है। नेक्स्ट हमारा दिया है निकोलस से। क्या दिया गया है, निकोलस से दिया गया है, निकोलस, निकोलस कॉपरनिकस। किससे, निकोलस कॉपरनिकस से दिया गया है। और ये दिया गया है देयर आर मैनी पीपल। क्या है, there are many popular theories. सभी ने क्या दी हैं, मैनी पॉपुलर थ्योरीज दी हैं। तो हमने बताया था हमारी डिटेल्स स्टार्टिंग कहाँ से होती है, तो इसमें सभी ने बता दिया there are, there are many popular theories. सभी की क्या हैं, बहुत सी पॉपुलर थ्योरीज हैं। क्या हैं, सभी की बहुत सी पॉपुलर थ्योरीज हैं। तो सभी की पॉपुलर थ्योरीज हैं, उसमें से किसका नाम आया है, उसमें से नाम आया है निकोलस का। उसमें से किसका नाम आया है, निकोलस का नाम आया है। उसमें से किसका नाम आया है, कॉपरनिकस का नाम आया है। उसमें से किसका नाम आया है, टू एस्ट्रोनॉमर्स का नाम आया है। किसका आया है, टू एस्ट्रोनॉमर्स का नाम आया है। तो आप सभी को पता हो गया होगा सेंटेंस की स्टार्टिंग किससे होगी, यहाँ पर मैनी लगा दिया है, मैनी में बताया गया है, यह बताया गया there are many. Many में क्या है, मैन, मैनी में हमारे निकोलस कॉपरनिकस हैं और क्या है, कॉपरनिकस हैं, टू एस्ट्रोनॉमर्स हैं, मीन्स गैलीलियो हैं। तो मैनी पहले वर्ड लगा दिया गया, तो हमारी सेंटेंस की स्टार्टिंग किससे होगी, सेंटेंस की स्टार्टिंग हमारी डी से होगी। किससे होगी, सेंटेंस की स्टार्टिंग डी से होगी। तो हम ऑप्शन को देखते हैं, ऑप्शन को देखते ही देखते हमने ऑप्शन में क्या किया, हमने ऑप्शन को देखते ही और देखते अपने दो ऑप्शन बाहर कर दिए। कितने कर दिए, दो ऑप्शन बाहर। क्यों कर दिए, क्योंकि दो ऑप्शन में डी से स्टार्टिंग नहीं हो रही। यदि डी से स्टार्टिंग नहीं हो रही तो ये हमारे आंसर भी नहीं होंगे। और नेक्स्ट दिया गया है, क्या दिया गया है, अब हमने बताया है मैनी पॉपुलर, क्या हो गए, मैनी पॉपुलर। मैनी पॉपुलर में कितना, कितनों, कितने लोगों का नाम आया है, टू एस्ट्रोनॉमर का नाम आया है। किसका आया है, टू एस्ट्रोनॉमर का नाम आया है। टू एस्ट्रोनॉमर्स की हमें डिटेल्स को आगे बढ़ाया गया है। उसमें कौन कौन थे, एक कॉपरनिकस थे और एक गैलीलियो थे। क्या थे, कॉपरनिकस थे, गैलीलियो थे। तो उसमें अब देखो क्या बताया गया है, पहले बताया गया है मैनी पॉपुलर थ्योरीज दी। मैनी पॉपुलर थ्योरीज किसने किसने दी, टू एस्ट्रोनॉमर then दी। किसने दी, टू एस्ट्रोनॉमर then दी। तो हमारी स्टार्टिंग डी होगी, डी के साथ क्या आना चाहिए, डी के साथ हमारी किसकी जोड़ी बननी चाहिए, डी के साथ उसमें हमने दिया गया है टू एस्ट्रोनॉमर्स दिया गया है। क्या दिया गया है, टू एस्ट्रोनॉमर्स थे, जिसमें से हमारे जॉनिस केपलर थे और जर्मनी के गैलीलियो थे। क्या थे, गैलीलियो फ्रॉम इटली, इटली के थे। और ऑप्शन सी में दिया गया है निकोलस कॉपरनिकस ये पॉलिश प्रीस्ट थे। क्या थे, ये पॉलिश प्रीस्ट थे। तो इसमें हमने देखा डी के साथ इसमें क्या दे दिया गया है, डी के साथ ए दे दिया गया है। क्या दे दिया गया है, डी के साथ ए दिया गया है। तो हमारी स्टार्टिंग किससे होनी चाहिए, सेंटेंस की स्टार्टिंग हमारी डी से होनी चाहिए। और नेक्स्ट हमने क्या देखा, निकोलस कॉपरनिकस, और ये कॉपरनिकस का ही क्या दिया गया है, कॉपरनिकस का ही ये व्यूज दिया गया है। क्या दिया गया है, निकोलस कॉपरनिकस ये आया है, और निकोलस कॉपरनिकस का ही ये हमारा क्या दिया गया है, इसमें डिटेल्स को ऐड किया गया है। तो सी के बाद क्या आना चाहिए, सी के साथ किसकी जोड़ी बननी चाहिए, सी के साथ जोड़ी बननी चाहिए बी की। किसकी बननी चाहिए, सी के साथ जोड़ी बननी चाहिए बी की, क्योंकि मैनी पॉपुलर थ्योरीज दी हैं about the solar system, solar system के बारे में। किसने दी है सोलर सिस्टम की थ्योरीज, सोलर सिस्टम की थ्योरीज हमारी दी है कॉपरनिकस ने। किसने दी है, कॉपरनिकस ने दी है। किसने दी है, कॉपरनिकस ने दी है, मीन्स निकोलस कॉपरनिकस ने दी हैं। तो यहाँ से हमने देखा सोलर सिस्टम की थ्योरी किसने दी है, सोलर सिस्टम की थ्योरी हमारी दी है निकोलस कॉपरनिकस ने। तो डी के साथ हमारा क्या आ गया, सी आ गया। क्या आ गया, डी के साथ हमारा सी आ गया। क्या आ गया, डी के साथ हमारा आया सी। डी के साथ हमारा क्या आ गया, डी के साथ हमारा आ गया सी। डी के साथ यदि सी आ गया है तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें डी के साथ सी का ऑप्शन दिया गया है, तो एक ही ऑप्शन हमारा ऐसा दिया गया है जिसमें डी के साथ सी आया है, यही आंसर हमारा सही होगा। तो हमने इसमें क्या देखा, हमने इसमें क्या देखा, हमने देखा, हमने देखा क्या दिया गया था, मैनी एस्ट्रोनॉमर दिया गया था। क्या दिया गया था, मैनी एस्ट्रोनॉमर। और उसमें आगे बताया गया था सोलर सिस्टम। क्या बताया था, बस हमें इतना देखना है, सोलर सिस्टम दिया था। अब सोलर सिस्टम हमें पता है, सोलर सिस्टम की डिस्कवर या सोलर सिस्टम के बारे में जानकारी किसने दी? निकोलस कॉपरनिकस ने दी। किसने दी? निकोलस कॉपरनिकस ने दी। तो डी के साथ क्या आना चाहिए? डी के साथ सी आना चाहिए। और निकोलस कॉपरनिकस की ही व्यूज को और डिटेल्स को आगे बढ़ाया है किसका? ऑप्शन बी में। किसमें बढ़ाया है? ऑप्शन बी में। तो डी सी बी जिस भी ऑप्शन में होगा वही आंसर हमारा सही होगा। डी सी बी जिस ऑप्शन में होगा वही हमारा आंसर सही होगा। तो चार ऑप्शन में केवल एक ही ऐसा ऑप्शन दिया गया था जिसमें डी सी बी का पेयर आया है, वही आंसर हमारा सही होगा। क्योंकि हमारा ये दिया था सोलर सिस्टम, सोलर सिस्टम के बारे में जानकारी दी निकोलस कॉपरनिकस ने, और निकोलस कॉपरनिकस की जानकारी को आगे ऑप्शन बी में बढ़ाया जा रहा है। तो डी सी बी क्या आना चाहिए? डी के साथ सी और सी के साथ क्या आना चाहिए? बी आना चाहिए। केवल एक ही ऐसा ऑप्शन दिया गया था जिसमें डी सी बी आया है, यही आंसर हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया है। क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया है। ये भी हमारा इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड से आया है। हमने आपको बताया था, हमने आपको क्या बताया था? हमने बताया था आपको कोई भी एग्जाम हो, आज के एग्जामों में 2022 के 2022 के बाद जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उन सभी एग्जामों में हमें इनकरेक्ट, मिस स्पेल्ड करेक्ट और करेक्ट स्पेल्ड वर्ड के हमें तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। दो क्वेश्चन तो फिक्स होते ही होते हैं, दो क्वेश्चन तो आने ही आने होते हैं, इसमें तीन से चार क्वेश्चन भी देखने को मिल जाते हैं। जैसा कि आज हम 2 जून का प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं, 2 जून 2022 में पूछा गया था, उसमें हमारे इनकरेक्ट स्पेल्ड से चार क्वेश्चन पूछे गए थे। कितने पूछे गए थे? चार क्वेश्चन पूछे गए थे। केवल जो हमने 40 वर्ड का भी पीडीएफ डाला है वहीं से आप ये सब वर्ड को देखने को मिलेंगे। चारों के चारों वर्ड आज के एग्जाम में देख सकते हैं। जो हमारा 2 जून 2022 में आया था वो वर्ड कहाँ से देखने को मिलेंगे? जो हमने 40 वर्ड डिस्कस किए हैं और उसका वीडियो इसी चैनल पर पड़ा हुआ है। इसमें दिया गया है incorrect spelled word. Incorrect spelled word क्या होगा? इसमें दिया गया है समरी में सारांश होता है। इमिग्रेट क्या होता है? बाहर जाना, इमिग्रेट करना। ई मीन्स क्या होता है? एग्जिट करना। माइग्रेट मीन्स होता है मूव करके, मूव करके एग्जिट हो जाना, उसे क्या कहते हैं? इमिग्रेट कहते हैं। नेक्स्ट हमारा सभी को पता होगा इसका कौन सा आंसर सही होगा, रिवेलरी होगा। क्या होगा? रिवेलरी होगा, कंपटीशन होगा। तो क्या होगा यहाँ पे? ई नहीं, क्या होगा? ए होगा। क्या होगा यहाँ पे? ई नहीं, क्या होगा? ए होगा। क्या होगा? ए होगा। इसका मीनिंग क्या होता है? वी ए क्या होता है? रिवेलरी। क्या होता है? रिवेलरी होता है। R I V A L R Y होता है। क्या होता है यहाँ पर? ई नहीं, क्या आएगा?
ए आएगा। क्या आएगा? ए आएगा। तो कौन सा आंसर सही होगा? इसका हमारा सी आंसर सही होगा। ग्रैंडर मीन्स होता है शानदार, ग्रैंडर परफॉर्मेंस, शानदार प्रदर्शन। आपने सुना होगा इसके कोलोकेशन के साथ ग्रैंडर परफॉर्मेंस, शानदार परफॉर्मेंस, स्प्लेंडर, ग्रैंडर, स्प्लेंडर क्या होता है? शानदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर फोर। क्या दिया गया है? Question number four. Question number four में हमें क्या बताना है? इसमें एक्टिव वॉइस बताना है। क्या बताना है? एक्टिव वॉइस बताना है। मीन्स इसका पैसिव दिया गया है, हमें क्या बताना है? इसका हमें एक्टिव बताना है। इसमें दिया गया है वाज ओपेंड। क्या दिया गया है? वाज ओपेंड। यदि वाज ओपेंड दिया गया है, be plus third form of the verb, हमने बताया था हमारा पैसिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, be plus third form of the verb होता है। यदि इसका एक्टिव पूछा है तो ये क्या होगा? एक्टिव। ये हमारा पैसिव का स्ट्रक्चर होता है, be plus third form of the verb. क्या होता है? Be plus third form of the verb. ये हमारा पैसिव का स्ट्रक्चर होता है। किसका होता है? पैसिव का। एक्टिव का क्या होगा? इसमें बी नहीं आएगा, तो जिस भी ऑप्शन में बी नहीं आएगा वही आंसर हमारा सही होगा। तो देखते ही देखते हमें दो ऑप्शन तो बाहर कर देने हैं, देखते ही देखते, क्योंकि बी की फॉर्म क्या होती है? Is M R was were. तो इसमें बी की फॉर्म को यूज किया गया है और इसमें भी बी की फॉर्म को यूज किया गया है। इसमें दिया गया ओपन्स, क्या है? हमें वर्ब की एस या ई एस फॉर्म नहीं, हमें क्या चाहिए? वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। क्या चाहिए? वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। तो कौन सा आंसर सही होगा? बी आंसर सही होगा। क्या होगा? बी आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा? बी आंसर सही होगा। इसका कौन सा आंसर सही होगा? इसका बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिना किसी समय गंवाए सीधा क्या है, सीधी बात, नो बकवास के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए हम क्या देखेंगे, हमारा प्रैक्टिस सेट कम से कम समय में हम सॉल्व करेंगे और फुल डिस्क्रिप्शन के साथ। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर फाइव। बिना किसी बातचीत के हम बात करेंगे आज। इसमें दिया गया है सिलेक्ट the option, means ये क्वेश्चन हमारा किससे दिया गया है? ये हमारा दिया गया है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से। किससे दिया गया है? वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से ये क्वेश्चन दिया गया है। इसमें दिया गया है one thing that can be divided, means वो थिंग्स जिसे हम डिवाइडेड कर सकें, क्या कर सकें, डिवाइड किया जा सके, उसे क्या कहते हैं? उसे हम क्या कहेंगे? उसे डिविजिबल कहेंगे। क्या कहेंगे? सभी को पता होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछ दिया है। डिविजिबल किसे क्या कहते हैं? डिविजिबल कहते हैं। क्वेश्चन, रिमाइंडर और डिविडेंड सभी को पता होगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया गया है। क्या दिया गया है इसमें? हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स बताया गया है, किसमें बताना है? ये हमें पैसिव में बताना है। ये हमें किसमें बताया है? ये हमें बताना है पैसिव में। किसमें होता है? ये हमें बताना है। इसका पैसिव क्या होगा? इसका पैसिव क्या होगा? तो इसमें हमने जैसे ही देखा, क्या देखा? To plus first form of the verb. क्या देखा? To plus first form of the verb. वैसे ही हमें पता चल गया कि ये हमारा किससे पूछा गया है, ये हमारा इन्फिनेटिव का पैसेज पूछा गया है। किसका पूछा गया है? ये हमारा इन्फिनेटिव का पैसेज पूछा गया है। इन्फिनेटिव का पैसेज हो या नॉर्मल पैसेज हो, हमने क्या बताया था, इन्फिनेटिव का पैसेज हो या नॉर्मल पैसेज हो, सभी का स्ट्रक्चर हमें क्या देखना है, be plus third form of the verb देखनी है। क्या देखना है? Be plus third form of the verb देखनी है। तो इसमें क्या आना चाहिए? To plus be plus third form of the verb. क्या आना चाहिए? इसमें आना चाहिए टू तो आया है, be plus third form of the verb, be और क्या होगा? आस्क्ड होगा। क्या होगा? थर्ड फॉर्म इसकी क्या हो जाएगी? बी तो आएगा, बी के साथ इसकी थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी? आस्क की थर्ड फॉर्म हो जाएगी आस्क्ड। क्या हो जाएगी? आस्क्ड हो जाएगी। तो हम जिसमें भी हमारा बी प्लस आस्क्ड आया होगा वही आंसर हमारा सही होगा। वो आंसर हमारा सही क्यों होगा? क्योंकि हमने बताया था पैसिव का हमारा स्ट्रक्चर क्या होता है, be plus third form of the verb होता है। क्या होता है? Be plus third form of the verb होता है। तो हमने इसमें क्या बताया है, हमारा क्या होना चाहिए, be plus third form of the verb होना चाहिए। इसमें क्या आया है, इसमें देखो क्या आया है, I am going. इसमें I am going नहीं है, क्या है इसमें be plus third form of the verb तो आया है, लेकिन सेंटेंस के स्ट्रक्चर को बिगाड़ दिया। सेंटेंस का स्ट्रक्चर इसमें आया था I am going. क्या है? I am going, continuous action है। इसमें कंटिन्यूअस एक्शन को क्या किया गया है, परफेक्ट बना दिया गया है, थर्ड फॉर्म दे दी गई है। तो यानी कि इसमें आर की फॉर्म are दिया है तो I N G भी होना चाहिए। इसमें आर के साथ I N G नहीं है। To be plus third form of the verb तो दिया गया है, लेकिन सेंटेंस के स्ट्रक्चर को बिगाड़ दिया। I am going को क्या कर दिया, आर गोन। ये आंसर नहीं होगा। ऑप्शन बी में क्या दिया गया है, ऑप्शन बी में हमारा क्या दिया गया है, will they दिया गया है। क्या दे दिया गया है, will they दिया गया है। और हम देखते हैं बी क्वेश्चन दिया गया है। हमें क्या चाहिए, बी के साथ third form of the verb चाहिए, बी प्लस आस्क चाहिए, क्वेश्चन नहीं, तो ये आंसर भी नहीं। ऑप्शन थर्ड दिया गया है, ऑप्शन थर्ड में क्या दिया गया है, ऑप्शन थर्ड में भी क्या दिया गया है, इसमें क्या दिया गया, आस्क्ड दिया गया है, लेकिन बी नहीं आया है इसमें, लेकिन बी नहीं आया है। यदि बी नहीं आया है तो हमारा ये ऑप्शन भी नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा क्या दिया गया है, इसमें देखो सेंटेंस के स्ट्रक्चर को बनाया गया है आर गोइंग। हमें क्या चाहिए, be plus third form of the verb चाहिए। क्या चाहिए, be plus third form of the verb के साथ इसका स्ट्रक्चर भी हमारा किसमें है, कॉन्टिन्यूअस एक्शन में है, मीन्स गोइंग है। किसमें है, गोइंग है। कॉन्टिन्यूअस एक्शन हमने बताया था, कहीं भी हमारी आईएनजी देखने को मिल जाए, ये एक्शन हमारा कॉन्टिन्यूअस में होता है। तो क्या होगा, be plus third form of the verb इसमें आया है। यदि be plus third form of the verb आया है तो कौन सा आंसर सही होगा, यही आंसर सही होगा। D will be the correct answer of question number 6। Next question देखते हैं। हमने क्वेश्चन नंबर 6 में देखा बस इन्फिनेटिव आना है, हमें सेंटेंस के स्ट्रक्चर को चेंज नहीं करना है। जैसे अभी क्वेश्चन नंबर 6 में आया था। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या है, इसमें क्या होता है, इसमें हमारा क्या होता है क्वेश्चन नंबर 6 में, इसमें हमारा होता है हमें एम गोइंग को चेंज नहीं करना होता है, हमें क्या है इन्फिनेटिव टू आस्क को क्या कर देना है, टू बी आस्क्ड, क्या कर देना है, be plus third form of the verb. बस इतना ही देखना है हमें, जिसमें टू, टू दिया गया है, टू के बाद हमें क्या आना चाहिए, be plus third form of the verb आनी चाहिए, और पहले का स्ट्रक्चर हमारा बिगड़ना नहीं चाहिए, सेम स्ट्रक्चर होना चाहिए। इन्फिनेटिव का ही पैसिव बनता है तो इन्फिनेटिव का ही पैसिव बनाएंगे। तो इसमें क्या दिया गया है, टू आस्क दिया गया है, तो हमें क्या लगाना है, be plus third form of the verb be asked होना चाहिए। क्या होना चाहिए, बी आस्क्ड होना चाहिए। तो जिस भी ऑप्शन में हमारे बिना स्ट्रक्चर को बिगाड़े बी आस्क्ड आएगा वही आंसर हमारा सही होगा। तो चार ऑप्शन में केवल एक ही ऐसा ऑप्शन दिया था जिसमें हमारे बिना स्ट्रक्चर को बिगाड़े हुए क्या है इसका टू बी प्लस आस्क्ड दिया था, तो यही आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 7। क्या दिया गया है क्वेश्चन नंबर 7 में हमसे क्या पूछा गया है, ईडीएम पूछा गया है। क्या पूछा गया है, ईडीएम पूछा गया है। ये ईडीएम हमारा दिया है to put someone's back up. क्या है, to put someone's back up, उसकी बैक को क्या करना, ऊंचा करना। क्या करना, सम्स बैक अप, क्या करना, पुट अप, क्या करना, पुट समवन्स बैक अप, किसी की पीठ को ऊंचा करना। क्या करना, किसी की पीठ को ऊंचा करना क्या होता है, टू इरिटेट समवन। क्या करना, टू इरिटेट समवन होता है। क्या होता है, टू इरिटेट समवन। क्या होता है, टू इरिटेट समवन। जैसे हमने कल एक आपको बताया था, सबसे हाई फ्रिक्वेंसी का हमारा ईडियम आता है, क्या होता है, it's all Greek to me, ये सब हमारे लिए ग्रीक के समान है। तो उसका हमने बताया था हिंदी, क्या बताया था, it's all Greek to me का हिंदी मीनिंग क्या होता है, ये मीनिंग हिंदी मीनिंग होता है काला अक्षर भैंस बराबर, क्या होता है, या फिर भैंस के आगे बीन बजाना, तो क्या होता है, इम्पॉसिबल टू अंडरस्टैंड, क्या होता है। और एक ये हमारा to, to put someone's back up, इसका क्या होता है, टू इरिटेट समवन। और नेक्स्ट हमारा एक बहुत ही हाई फ्रिक्वेंसी का वर्ड है a to needle in a haystack, to needle in a haystack क्या है, a needle in a haystack means क्या होता है, समथिंग फाइंड इम्पॉसिबल। क्या होता है, समथिंग फाइंड इम्पॉसिबल। और एप्पल से आ जाता है apple pie order in a proper manner, जिसका मीनिंग होता है। और क्या है हमारा व्हाइट एलिफेंट है, व्हाइट एलिफेंट, ये सभी हमने बताए थे। केवल हमारे 60 से 70 ईडियम है जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन सभी की वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगी। आपको यदि एक वीडियो देख लिया, केवल 35 से 40 मिनट का वीडियो है, वहीं से आपको ईडियम देखने को मिलेंगे। To put someone's back up, किसी की पीठ को ऊंचा करना मीन्स क्या होता है, मजे लेना या इरिटेट करना, टू इरिटेट समवन। कौन सा आंसर सही होगा, बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर 8। क्या दिया गया है क्वेश्चन नंबर 8 में हमें क्या बताना है, इसमें हमें बताना है किस पार्ट में एरर है, किस पार्ट में एरर है। मीन्स हमें बताना है इसका कंटेंट्स ग्रामेटिकल एरर दिया गया होगा। क्या दिया गया है? अंडरलाइन वर्ड दिया गया है। अंडरलाइन में हमें बताना है इसमें क्या एरर है। इसमें दिया गया है इट इज पॉसिबल। क्या दिया गया है? इज। इज हमारी यहाँ पे क्या हो गई? इज हमारी हो गई वर्ब, और वर्ब को क्या चाहिए? सब्जेक्ट। इट हमारा क्या हो गया? इट हमारा हो गया सब्जेक्ट। पॉसिबल टू, टू क्या हो गया यहाँ पर हमारा? टू प्रिवेंट। क्या हो गया? टू प्रिवेंट हमारा इन्फिनेटिव हो गया। One self with respiratory system क्या है? रेस्पिरेटरी डिजीजेज। क्या होता है? रेस्पिरेटरी डिजीजेज। तो इसमें हमने देखा विथ रेस्पिरेटरी डिजीजेज दिया गया है। क्या दिया गया है? विथ रेस्पिरेटरी डिजीजेज। तो विथ क्या है? विथ रेस्पिरेटरी डिजीजेज नहीं, क्या होने चाहिए? फ्रॉम रेस्पिरेटरी डिजीजेज क्या होना चाहिए? ये हमारा प्रपोजिशन से पूछ दिया गया है। प्रपोजिशन में हमने बताया था जब हमारा एक्सप्रेशन होता है, सेपरेशन होता है, अवे फ्रॉम होता है, तो वहाँ पे किस प्रपोजिशन का यूज करते हैं? वहाँ पे फ्रॉम का यूज करते हैं। किसको यूज करते हैं? फ्रॉम का यूज करते हैं। मीन्स क्या है, जैसे from head, from headache means हमारे सिर पे यदि हेडेक है तो क्या करते हैं? फ्रॉम हेडेक, फ्रॉम डिजीजेज क्या करते हैं? फ्रॉम डिजीज करते हैं। विथ नहीं, यदि विथ नहीं तो हमारा ये क्या होगा? यही पार्ट में एरर होगी। क्या होगा यहाँ पर? फ्रॉम होगा। क्या होगा? फ्रॉम होगा। क्या होगा यहाँ पे? क्या होगा यहाँ पे? होगा फ्रॉम। क्या होगा यहाँ पे? हमारा होगा फ्रॉम। यहाँ विथ नहीं, क्या होगा यहाँ? क्या होगा? फ्रॉम होगा। फ्रॉम रेस्पिरेटरी डिजीजेज क्या है? फ्रॉम रेस्पिरेटरी डिजीजेज हमारी ये क्या है? जो रेस्पिरेटरी डिजीजेज हैं, मीन्स क्या है? ये सेपरेशन है, एक्सटेंशन है। क्या है ये हमारी सेपरेशन है, एक्सटेंशन है। और सेपरेशन और एक्सटेंशन के लिए किस प्रपोजिशन का यूज करते हैं? फ्रॉम का यूज करते हैं। जैसे कि the leaves, the the leaf, the leaf leaves from the tree, means क्या है? The leaf fall from the tree, एक पत्ता पेड़ से गिरता है। The leaf fall from the tree. तो क्या होता है हमारा लीफ ट्री से क्या हो रहा है? सेपरेट हो रहा है, अलग हो रहा है। कहीं भी यदि हमारा सेपरेशन और एक्सटेंशन होता है, रिलीज आता है, क्या होता है? रिलीज किया जाता है यदि, तो उसमें किस प्रपोजिशन का यूज करते हैं? फ्रॉम का यूज करते हैं। यही दिया गया है, रिलीज किया गया है। क्या किया गया है? Prevent oneself if with respiratory disease by maintaining a discipline life style. यानी कि डिसिप्लिन लाइफ स्टाइल में जब हमारी रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी डिजीज का क्या होता है? सेपरेशन होता है, मीन्स क्या होता है? रिलीज होती है। तो क्या हो, कौन सा आंसर सही होगा? जिस ऑप्शन में फ्रॉम आएगा वही आंसर हमारा सही होगा। तो कौन सा आंसर सही होगा? B will be the correct answer, B will be the correct answer of question number 8। कौन सा आंसर सही होगा? बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 9। क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में हमें क्या बताना है? क्वेश्चन नंबर 9 में हमारा ईडीएम दिया गया है। क्या दिया गया है? ईडीएम दिया गया है। जैसे कि हमने बताया था आज के पेपर में हमारा ईडीएम और मिस स्पेल्ड करेक्ट स्पेल्ड के हमें कम से कम से 7 से 8 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो हमने बताया था केवल दो ही हमारी तीन वीडियो हैं जिस जिसे आप देखकर अपना पूरे का पूरा हंड्रेड परसेंट ईडियम और इनकरेक्ट में अपना हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। मीन्स आठ के आठ क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं। वो क्वेश्चन सही क्यों कर सकते हैं? क्योंकि आपको वही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो आपको प्रैक्टिस सेट में, यदि उस वीडियो को देख लिया तो उस वीडियो में बस उन्हीं वर्डों का, उस उन्हीं सिलेक्टेड वर्डों का एक्सप्लेनेशन किया गया है, उन्हीं वर्डों को बताया गया है जो आपको सीधा पेपर में देखने को मिलेंगे। यदि वही आपको पेपर देखने को मिलेंगे तो हमारे उसमें गलती से भी गलती नहीं होगी। इसमें दिया गया ईडियम बताना है, ईडियम किसका बताना है? The actress daughter is just a chip of the old block. क्या है? Chip of the old block. तो chip of the old block क्या बताया? The actors daughter, जो एक्टर की डॉटर थी, जैसे शाहरुख खान की, शाहरुख खान की क्या थी? डॉटर थी, is just a chip of the old block. वो ओल्ड ब्लॉक की चिप थी। क्या थी? ओल्ड ब्लॉक की चिप थी। मीन्स क्या है, जैसे शाहरुख शाहरुख खान में क्या है? एक्टिंग है। क्या है? एक्टिंग का एक्शन है। तो उसकी डॉटर्स में भी क्या आ जाएगा? एक्टिंग का एक्शन आ जाएगा। तो क्या हम करते हैं, जैसे कि इसी में बताया गया है chip of the old block. यदि हम अपनी चिप में, अपनी चिप में, अपनी मेमोरी में, अपनी चिप में कोई भी हम फाइल यदि उसमें डाउनलोड कर देते हैं तो क्या है, वो किसी भी फ़ोन में आप चलाते रहो उसमें वही फाइल हमें वहाँ पे मिल जाएगी। क्या है, वही फाइल हमें मिल जाएगी। तो यही बताया है इसमें हमारी जो एक्टर्स है, एक्टर्स की डॉटर है, मीन्स जो हमारा एक्टर में एक्शन होगा वही हमारे एक्टर के डॉटर में एक्शन होगा। तो आप सभी को पता चल गया होगा इसका कौन सा आंसर सही होगा। Similar to one's parents in behaviour. क्या है? Similar to, similar to one's parents in behaviour. तो कौन सा आंसर सही होगा? इसका डी आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा? इसका डी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर टेन। क्या दिया गया है? Question number ten. Question number ten में हमें बताना है, बहुत ही सिंपल, ये हमने आपको कई बार बताया है, अकॉम्पलिश्ड बताया है, हमने कंपटीशन बताया है, इसके बाद हमने वैक्यूम बताया है, प्रोक्लेम बताया है। ये सभी वर्ड हमारे बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और इसका हमने एक वीडियो भी बनाया है जिसमें हमने कंपटीशन वर्ड को भी बताया था। हमने क्या बताया था, इसका कौन सा मीनिंग सही होगा, हमने बताया था जिसमें पीई के साथ टी I T O N मिल जाए, टी I T I का पेयर मिल जाए, पी ई के साथ टी I T I को पेयर मिल जाए, जिसमें हमने क्या बताया था, हमने बताया था हमारे साथ जिसमें पी ई के साथ टी I T I का पेयर मिल जाए वही आंसर हमारा सही होगा, वही आंसर हमारा सही होगा। इसमें पी ई के साथ टी I T I का पेयर नहीं है, यदि टी I T I का पेयर नहीं है तो हमारा ये करेक्ट भी नहीं है, ये हमारा करेक्ट भी नहीं है। हमें इसमें क्या पी के साथ टी I T I का पेयर मिलना चाहिए, इसमें एक ही बार टी I T I आया है, हमें एक बार नहीं, कितनी बार चाहिए, दो बार चाहिए। हमें एक बार नहीं, कितनी बार चाहिए, दो बार चाहिए। यदि एक दो बार नहीं आया है तो हमारा आंसर भी नहीं होगा। नेक्स्ट दिया गया हमें पी आई नहीं, क्या चाहिए हमें? पी ई के साथ टी आई टी आई का पेयर चाहिए। हमें पी आई के साथ टी आई टी आई का पेयर नहीं, हमें पी ई के साथ टी आई और टी आई का पेयर चाहिए। यदि पी ई के साथ टी आई टी आई का पेयर नहीं आया है तो हमारा ये आंसर भी नहीं होगा। एक ही ऑप्शन दिया गया है जिसमें पी ई के साथ टी आई और टी आई का पेयर आया है, तो हमारा यही आंसर सही होगा। हमने बताया था हमें इस प्रकार की अप्रोच लेनी है, जैसे ही कंपटीशन की मीनिंग आए या अकॉम्प्लिश्ड की मीनिंग आए, इंटरप्रेन्योर की मीनिंग आए, वैक्यूम की मीनिंग आए, तो हमने बताया था इसकी सिंपल सी अप्रोच क्या होती है। ये कपल वर्ड होते हैं। क्या होते हैं? कपल वर्ड होते हैं। जैसे कि इसमें हमने देखा T I T I, T I T I किसके साथ आना चाहिए? ये हमारा पी ई आई के, पी के साथ आना चाहिए। पी ई के साथ टी आई टी आई जिसमें भी होगा वही आंसर हमारा सही होगा। तो हमें चारों ऑप्शन में देखना ही नहीं है, बस वही देखना है जिसमें पी ई के साथ टी आई टी आई आया होगा, वही आंसर हमारा सही होगा। तो कौन सा आंसर सही होगा? ए आंसर सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा? ए आंसर सही होगा। आप सभी को अपना score end of the video में बताना है कि आपका स्कोर क्या बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर 11। इसमें हमें क्या बताना है? इसमें हमें सिनोनिम्स बताना है। सिनोनिम्स किसका बताना है? ऑस्टेयर का। ये सभी को पता होगा ऑस्टेयर, इतना सिंपल सा वर्ड पूछ दिया गया, और जो हमारी क्लास में डेली अटेंड कर रहा होगा वो तो ऑस्टेयर वर्ड तुरंत ही देखते ही देखते क्या कर देगा, सॉल्व कर देगा। हमने इसको कई बार आपको बताया होगा, ऑस्टेयर पेरेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? ऑस्टेयर पेरेंट्स होते हैं, ऑस्टेयर फादर होती हैं, ऑस्टेयर मदर होती हैं। क्या होती हैं? ऑस्टेयर मदर होती हैं, ऑस्टेयर फादर होते हैं। ऑस्टेयर मीन्स क्या होता है? ऑस्टेयर मीन्स होता है तपस्वी। क्या होते हैं? तपस्वी होते हैं हमारे। देखो फादर किस टाइप के हमारे फादर ऑस्टेयर फादर हैं। My father is a austere father. हमारे पिता एक तपस्वी पिता हैं। क्या है? हमारे पिता एक तपस्वी पिता हैं। हमारी पढ़ाई के लिए कितनी तपस्या करते हैं। तो ऑस्टेयर मीन्स भी क्या होता है? ऑस्टेयर मीन्स भी होता है तपस्या करना। क्या होता है? ऑस्टेयर मीन्स होता है तपस्या करना। जैसे ऑस्टेयर टाइम आपको देखने को मिलता है, कई बार आपने देखा होगा ऑस्टेयर टाइम देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? ऑस्टेयर टाइम देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? ऑस्टेयर टाइम। तो वो टाइम का संयमी है, क्या है? नियम संयम से काम करता है, उसी को क्या कहते हैं? ऑस्टेयर टाइम। ये आज के न्यूज़पेपर में, द हिंदू न्यूज़पेपर में भी आज का ये दिया गया था ऑस्टेयर टाइम। क्या है? जो आर्टिकल लिखा लिखा गया था हमारा मेडिटेशन वाले चैप्टर में, मेडिटेशन वाले पार्ट में जो एक आर्टिकल लिखा है उसी में ये लिखा होगा austere time. Austere means time means होता है, क्या होता है? नियम संयम से काम करना। तो ऑस्टेयर मीन्स क्या हो गया?
ऑस्टेयर फादर्स मीन्स तपस्वी पिता। इसका हमें क्या बताना है? इसका हमें, इसका हमें सिनोनिम्स बताना है। मिटिगेट आपको सभी को पता होगा, मिटिगेट मीन्स होता है कम करना, प्रोवेंसिंग मीन्स बाधा करना, और ब्रिस्क मीन्स आपको सभी को पता होगा जो हमारी दौड़ने और टहलने के बीच की अवस्था होती है उसे क्या कहते हैं? ब्रिस्क कहते हैं। स्टर्न क्या होता है? स्टर्न होता है हमारा डिटर्मिनेशन, दृढ़ इच्छा के साथ क्या होता है? स्टर्न फादर होता है, ऑस्टेयर फादर होता है, डिटर्मिनेशन होती है। तो इसका हमसे क्या पूछा गया है? इसका हमसे सिनोनिम्स पूछा गया है। तो ऑस्टेयर का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? स्टर्न हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्टर्न हो जाएगा। D will be the correct answer of question number 11। Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 12। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या दिया गया है हमें बताना है। ये बारह दिया गया है अंडरलाइन सेगमेंट से क्वेश्चन दिया गया है, अंडरलाइन सेगमेंट से क्वेश्चन दिया गया है। इसमें हमें बताना है क्या एरर हो सकती है। इसमें हमने देखा they had eaten an apple every day, क्या दिया गया है? एवरी डे। तो हमने बताया था हमारा क्वेश्चन खुद ही खुद इंडिकेट करता है कि हमारा आंसर क्या होगा। इसमें दिया गया है एवरी डे, तो हमने आपको बताया था हमारे पास वर्ड आ जाए each, every, either, neither, every day, date, time, week, month, year, means every day, every date, every time, every month, every week, every month, every year, ये सभी वर्ड आ जाएं। इन सभी का स्ट्रक्चर क्या होता है? इन सभी का स्ट्रक्चर हमारा प्रेजेंट का होता है। इन सभी का स्ट्रक्चर हमारा प्रेजेंट का होता है। इन सभी का स्ट्रक्चर हमारा प्रेजेंट का होता है। इन सभी का स्ट्रक्चर हमारा प्रेजेंट का होता है। प्रेजेंट में भी किसका होता है? प्रेजेंट में भी प्रेजेंट इंडेफिनिट का होता है। प्रेजेंट में भी प्रेजेंट इंडेफिनिट का होता है। किसका होता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट का होता है। किसका होता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट का होता है। तो इसका हमारा स्ट्रक्चर क्या होगा? एवरी के साथ डे आ जाए, every day, every date, every time, every week, every month, every year, ये सभी hardly, scarcely, rarely, barely, पेयरली, ये सभी वर्ड आ जाएं। ये सभी वर्ड किसको इंडिकेट करते हैं? ये सभी वर्ड इंडिकेट करते हैं हमारे प्रेजेंट इंडेफिनिट को। किसको करते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट को करते हैं। यदि प्रेजेंट इंडेफिनिट को करते हैं तो उसमें हैड नहीं आएगा। क्या हैड नहीं आएगा? क्या होगा? हैड नहीं आएगा। तो ऑप्शन में देखते हैं, ऑप्शन में देखते हैं तो हमारा जब हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट में सेकंड फॉर्म नहीं आती। यदि सेकंड फॉर्म नहीं आती तो ईटन नहीं होगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट में हमारा हैज नहीं आता, यदि हैज नहीं आता तो हमारा ये ऑप्शन भी नहीं होगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट में हमारा I N G का यूज नहीं होता, यदि प्रेजेंट इंडेफिनिट में I N G का यूज नहीं होता तो यहाँ ईटिंग भी नहीं होगा। चार ऑप्शन में आपको एक आंसर सीधा ही दिख रहा था, सीधा ही दिख रहा था आपको शीशे में। कौन सा आंसर सही होगा? इसका ए आंसर सही होगा, ईट। क्या होगा? Eat. A will be the correct answer of question number 12। Next question देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्या दिया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है question number thirteen. Question number thirteen में हमसे क्या पूछा गया है? ईडियम पूछा गया है। तो हमने बताया था दो हमारे फिक्स टॉपिक होते हैं, इनकरेक्ट मिस मिस स्पेल्ड और करेक्ट स्पेल्ड और ईडियम। इससे हमें छः से सात क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया है व्हाइट एलिफेंट। हमने आपको कल भी बताया था ये हमारे क्या है, हमारे साठ से सत्तर ईडियम ही हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। यदि आपने उस वीडियो को कंप्लीट कर लिया तो सीधा आपको उसी सी वीडियो से आपको एग्जाम हॉल में और प्रैक्टिस सेट में सीधा आपको ये वो ईडियम देखने को मिलेंगे। व्हाइट एलिफेंट मीन्स होता है कॉस्टली बट यूजलेस पोजीशन। क्या होता है? कॉस्टली बट यूजलेस पोजीशन। क्या होता है? Costly but useless position. Costly तो बहुत होते हैं लेकिन वो यूजलेस होते हैं। तो कौन सा आंसर सही होगा? इसका ए आंसर सही होगा। आप देखते ही देखते इसका आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट दिया गया है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्या दिया गया है? ये दिया गया है हमारा question number fourteen. Question number fourteen में हमारा दिया गया है इनकरेक्ट स्पेल्ड वर्ड। क्या दिया गया है? इनकरेक्ट स्पेल्ड वर्ड दिया गया है। जब हमने ये वर्ड करवाया था, अपनी लिस्ट में करवाया था, ये वर्ड हमारा थर्टी नाइन नंबर पे डिस्कस किया था। क्या है? चालीस वर्ड की तो लिस्ट ही थी, थर्टी नाइन नंबर पे हमने इसको डिस्कस करवाया था। फ्रीडम हमने क्या कहा था, ये वर्ड पूछा जाता है लेकिन आपको सिंपल लग सकता है। तो आपने कहा था सर ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हमने बताया था पूछा जा सकता है लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होता है। आप इसको अभी नहीं देख, जब प्रैक्टिस सेट में आगे देखेंगे तो आप देखेंगे कि ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हमने उसी में थर्टी नाइन नंबर वर्ड लिस्ट में इसको डिस्कस किया था। फ्रीडम क्या होता है? फ्रीडम क्या होता है यहाँ पर? फ्रीडम तो डबल ई होता है। क्या होता है? फ्री करना। क्या होता है? Free, F R double E होता है, ए नहीं होता। यदि ए नहीं होता तो यही हमारा क्या है? इनकरेक्ट है। क्या है? इनकरेक्ट है। फ्रीडम में क्या होता है? पहले फ्री होना पड़ता है। क्या होता है? Free, F R double E. हमने बताया था जिस ऑप्शन में आर डबल ई आ जाए वही आंसर हमारा सही होता है। इवन ये हमारा सी एच एस एल में ही नहीं, ये हमारा सी जी एल में भी पूछा गया था और हमारा सी पी ओ में भी कई बार पूछा जा चुका है। है बहुत सिंपल बट पूछा जा चुका है। तो क्या होगा इसका, कौन सा इनकरेक्ट होगा? बी इनकरेक्ट होगा। यहाँ पे ए नहीं, क्या होगा? ई होगा। क्या होगा? ई होगा। हमने कैरियर भी बताया था, कैरियर में हमने क्या बताया था आपको, जिसमें डबल ई आ जाता है। क्या आता है? जिसमें डबल ई आ जाता है, एनर्जी और एफर्ट लगता है, जिसमें हमने उसमें आपको ये बताया था जिसमें हमारे एनर्जी एक ई से क्या होता है, एनर्जी और एफर्ट, जिसमें एनर्जी और एफर्ट में लगता है वो हमारा क्या बनता है, कैरियर बनता है। उससे हमारा क्या बनता है, कैरियर बनता है। और सी है जिसमें डबल आर आता है, जिसमें A double R I E R होता है, वो हमारा जो साइकिल के पीछे कैरियर लगा होता है माल ढोने के लिए, क्या उसे कहते हैं, कैरियर। तो क्या होता है, जिसमें साथ में डबल ई मिल जाए, जिसमें साथ साथ में डबल ई मिल जाए, मीन्स क्या है, उसे क्या कहते हैं, एक एनर्जी और एफर्ट, उससे हमारा वो होता है कैरियर। जैसे कि आपने नाम भी सुना होगा कैरियर बिल, जैसे कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म चलता है तो वो क्या है, कैरियर बिल, लोगों के भविष्य के बारे में बता बनाता है, मीन्स क्या करता है, कैरियर बनाता है।
तो कौन सा आंसर सही होगा? बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 15। क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 15 में हमसे क्या पूछा गया है? हमसे सिनोनिम्स पूछा गया है। सिनोनिम्स किसका पूछा गया है? बैंटर का सिनोनिम्स पूछा गया। आप सभी को पता होगा बैंटर मीन्स क्या होता है, स्नियर होता है। क्या होता है? स्नियर होता है। क्या होता है? स्नियर होता है। स्नियर के साथ साथ जीर होता है, जीर के साथ साथ मॉक होता है। क्या होता है? मॉक होता है। बैंटर करना, क्या करना? बैंटर करना, बंटर हमने बताया था, बंटर हैं, बहुत ही बंटर है, मीन्स क्या है, कहीं भी मजाक कर देते हैं। तो बैंटर मीन्स भी क्या होता है? बैंटर मीन्स होता है मजाक करना। क्या होता है? मजाक करना होता है। बंटर हंटर करते रहते हैं हमेशा, हंटर किसका करते रहते हैं? मजाक का करते रहते हैं। यही तो हमने बताया था, हमने जब होम उसमें पढ़ाया था आपको, निमोनिक्स पढ़ा रहे थे, तो निमोनिक्स में इस वर्ड को पढ़ाया था, बंटर हंटर करते रहते हैं। हंटर मीन्स क्या है? कमेंट पास करते रहते हैं, मजाक करते रहते हैं। तो बैंटर मीन्स क्या होगा? मॉक करना, स्नियर करना, जीर करना, जीक करना मीन्स मजाक करना। तो क्या हो जाएगा? ये कौन सा आंसर सही हो जाएगा बताना है आपको। रिपार्टी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रिपार्टी मीन्स क्या होता है, हमने आपको बताया था रिपार्टी। अब इसमें हमने ये भी बताया था पार्टी में आप जा रहे हैं तो क्या है, पार्टी में आप इधर उधर ग्लैमर को देख रहे हैं, ग्लैमर को देखकर आप कमेंट पास कर रहे हैं, मीन्स क्या कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं। तो क्या होता है? Banter, repartee, sneer, mock means क्या होता है? मजाक करना होता है। तो कौन सा आंसर सही होगा? ए आंसर सही होगा। रिब्यूक मीन्स होता है डांटना, फटकारना, मीन्स जो गलती, ये रिब्यूक हमारा यूज होता है इसलिए जब कोई गलती करता है, गलती करने के बाद भी कोई गलती नहीं मानता है तो उसे डांटा और फटकारा जाता है। जब उसकी डांट लगाई जाती है तो वर्ड यूज होता है rebuke. Commendation means commend, commend, commendation means होता है प्रेज करना, एप्रिसिएशन करना। और रिलायंस मीन्स आप सभी को पता होगा, रिलायंस वर्ड हमने ये भी बताया था, रिलायंस वर्ड हमारा किस टाइप से ओरिजिन हुआ था और इसका कब ये ओरिजिन हुआ था। तो रिलायंस वर्ड क्यों रखा गया? रिलायंस मीन्स होता है बिलीफ। क्या होता है? रिलीफ, विश्वास। क्या होता है? बिलीफ। तो इसीलिए हमारी जो गवर्नमेंट जियो की कंपनी बनी है, जो सरकारी कंपनी उसको बनवाया गया है, उसका नाम क्या रखा गया है? रिलायंस रखा गया है। क्या रखा गया है? रिलायंस, जिस पर पूरी क्या करे हमारी, क्या कर सके, जो हमारी पॉपुलेशन क्या कर सके, उस पर बिलीव कर सके। तो रिलायंस मीन्स भी क्या होता है? रिलायंस मीन्स होता है बिलीफ। क्या होता है? बिलीफ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है 16, क्वेश्चन नंबर 16 दिया गया है। इसमें हमारा क्या दिया गया है? ये हमसे क्वेश्चन पूछा गया है फिल इन द ब्लैंक से। किससे पूछा गया है? फिल इन द ब्लैंक से पूछा गया है। इसमें दिया गया है though he is stout, he is stout, he runs, he runs आपको बताना है। ही रन्स, वह दौड़ा, मीन्स फास्टर। फास्टर क्या हो गई हमारी? कंपैरेटिव डिग्री हो गई। यदि कंपैरेटिव डिग्री हो गई तो कंपैरिजन वर्ड भी आना चाहिए। इसमें कंपैरिजन वर्ड नहीं आया है। यदि कंपैरिजन वर्ड नहीं आया है तो कंपैरिजन नहीं होगा, कंपैरिजन नहीं होगा तो फास्टर नहीं होगा।
फास्टेस्ट, फास्टेस्ट हमने बताया था यदि सुपरलेटिव डिग्री है तो सुपरलेटिव वर्ड भी आना चाहिए, मीन्स दा का प्रयोग होना चाहिए, लेकिन इसमें प्रयोग नहीं है तो फास्टेस्ट भी नहीं आएगा, फास्टली भी नहीं आएगा, क्योंकि फास्ट का हमारा एडवर्ब फास्टली नहीं होता, फास्टली तो कोई वर्ड ही होता ही नहीं है, तो फास्टली नहीं होगा। फास्टली तो हमें गलती से भी ऑप्शन पे नहीं पहुँचना है। चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन को हम एग्जाम हॉल के बाहर कर चुके हैं, तो कौन सा आंसर सही होगा? एक ही आंसर सही होगा, A will be the correct answer of question number 16। Next question चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इस पर आपको फोकस रखना है। क्या है? इस पर आपको फोकस रखना है, इस पर किस पर फोकस रखना है? ये हमारी एग्जाम डेट दी हुई है, ये हमारी एग्जाम डेट दी हुई है, ये टाइमिंग दिया गया है, ये सब्जेक्ट दिया गया है। तो इसका देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में दिया गया अनसेल्फिश इंटरेस्ट। क्या है? बिना किसी स्वार्थ के, निस्वार्थ भाव से हम क्या कर रहे हैं? Interest in the welfare of other, दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों की भलाई कर रहे हैं निस्वार्थ भाव से, इसमें कोई स्वार्थ नहीं है। उसे क्या कहते हैं? अल्ट्रुइज्म कहते हैं, स्वास्थ्य। उसे क्या कहते हैं? परोपकारी। क्या कहते हैं? अल्ट्रुइज्म, परोपकारी कहते हैं। मिसनथ्रोपी दिया था, मिसनथ्रोपी मीन्स हमने बताया था, मिशन मीन्स, मिस मीन्स क्या होता है? मिस मीन्स होता है हेट करना, और एंथ्रोपी मीन्स होता है मैनकाइंड। एंथ्रोपी मीन्स क्या होता है? मैनकाइंड। तो मिसनथ्रोपी मीन्स क्या होता है? हेट ऑफ मैनकाइंड। क्या है? मानव जात से घृणा करने वाले को क्या कहते हैं? मिसनथ्रोपी कहते हैं। इसका सिंपल सा वर्ड है, एंटोनिम्स भी पूछ लिया जाता है। इसका एंटोनिम्स क्या होता है? फिलैंथ्रोपी। क्या होता है? फिलैंथ्रोपी। फिल और फिलो वर्ड कहीं भी आता है, ये किसको इंडिकेट करता है? ये लव को इंडिकेट करता है। मिस वर्ड किसको इंडिकेट करता है? मिस वर्ड हेट को इंडिकेट करता है। तो मिसनथ्रोपी का एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? फिलैंथ्रोपी। क्या हो जाएगा? फिलैंथ्रोपी हो जाएगा। इगोज मीन्स क्या होता है? जो आई आई करता रहे, मैं ही सब कुछ हूँ। क्या है? मैं ही सब कुछ हूँ, उसे क्या कहते हैं? इगोज कहते हैं। और सेलिबेसी होता है ब्रह्मचर्य। क्या होता है? ब्रह्मचर्य। सेलिबेसी मीन्स होता है ब्रह्मचर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 18। क्या दिया गया है? ये हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हमारा 17 का कौन सा आंसर होगा? ए आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 18 दिया गया है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 18 में हमसे क्या पूछा गया है? इसमें हमसे पूछा गया है कंटेंस ग्रामेटिकल एरर। क्या है? कंटेंस एरर, हमें वो बताना है ऐसा कौन सा पार्ट है जिसमें एरर की, एरर हमारा कंटेंस किए हुए है वो पार्ट। तो इसमें हमारा दिया गया है the minister announced that the bridge would construction within a week. क्या बताया गया है इसमें? बताया गया है मिनिस्टर ने क्या किया? अनाउंस किया that the bridge would Constructed within week. तो मिनिस्टर ने क्या किया, अनाउंस किया। मिनिस्टर ने क्या किया, मिनिस्टर ने अनाउंस किया है कि हमारा एक मंथ के अंदर, एक हफ्ते के अंदर ब्रिज का कंस्ट्रक्शन हो जाना चाहिए, ब्रिज बन जाना चाहिए। तो मिनिस्टर ने अनाउंस किया है, मिनिस्टर ब्रिज को बनाएँगे नहीं। यदि मिनिस्टर ब्रिज को बनाएँगे नहीं तो ये पैसेज किस में चला जाएगा, ये हमारा सेंटेंस चला जाएगा पैसिव वॉइस में। क्या है, कहने वाला कोई और है, बनाने वाला कोई और है, तो किस में चला जाएगा, ये पैसिव में चला जाएगा। किस में चला जाएगा, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हमारा एक्शन क्या है, एक्शन नहीं, क्या है हमारा एक्शन मीन्स रिसीवर नहीं होगा, मीन्स जिसमें एक्शन यदि मिनिस्टर ने अनाउंस किया है बट मिनिस्टर क्या करेंगे, मिनिस्टर ब्रिज को कंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे। जब ब्रिज कंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे तो ये सेंटेंस का स्ट्रक्चर किसमें जाएगा, पैसिव में जाएगा। किसमें जाएगा, इस सेंटेंस का स्ट्रक्चर हमारा पैसिव में जाएगा। यदि पैसिव में जाएगा तो क्या होगा, अनाउंस नहीं, क्या होगा, वाज अनाउंस होगा। क्या होगा, अनाउंस नहीं, क्या होगा, ये हमारा पैसिव में जाएगा। पैसिव में जाएगा तो क्या होगा, क्या होगा यहाँ पे देखते हैं, मिनिस्टर अनाउंस्ड या no error within a week that the bridge would constructed. क्या है, that the bridge would constructed होना चाहिए। क्या होना चाहिए, that the bridge would constructed होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ये हमारा that the bridge would constructed होना चाहिए, क्योंकि ये हमारा अनाउंस्ड, अनाउंस्ड क्या दिया था, वर्ब की सेकेंड फॉर्म। वर्ब की सेकेंड फॉर्म को देखते ही देखते हमने देखा कि स्ट्रक्चर किस में जाना चाहिए, इसका स्ट्रक्चर पास्ट में जाना चाहिए। किस में जाना चाहिए, पास्ट में जाना चाहिए। तो एक ही ऐसा ऑप्शन दिया गया था जो हमारा इसमें तो अनाउंस्ड आया है, इसकी कोई वर्ब नहीं आई है। यदि वर्ब नहीं आई है तो हमारा ये ऑप्शन नहीं होगा, नो एरर होगा नहीं, विद इन अ वीक होगा नहीं, क्या होगा, वुड कंस्ट्रक्टेड होगा। क्या होगा, वुड कंस्ट्रक्टेड होगा। तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा, ये डी आंसर सही हो जाएगा। ये इसका स्ट्रक्चर, सेंटेंस का स्ट्रक्चर किसमें है, सेंटेंस का स्ट्रक्चर हमें पैसिव में ले जाना है। किसमें ले जाना है, पैसिव में ले जाना है, क्योंकि हमारा एक्शन रिसीवर क्या है, कोई दूसरा है। क्या है, कोई दूसरा है। मीन्स मिनिस्टर ने अनाउंस तो किया है बट क्या है, ब्रिज को बनाने वाले, कंस्ट्रक्ट करने वाले कोई और होंगे, दूसरे होंगे। जब दूसरे होंगे तो वो क्या हो जाएगा, हमारा, हमारा एक्टिव पास हो जाएगा। किसमें पास हो जाएगा, पैसिव में चला जाएगा। तो कौन सा आंसर सही होगा, डी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 19। क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 19। 19 में हमें क्या बताना है, इसका एंटोनिम्स बताना है। फेमस का एंटोनिम्स सभी लोगों को पता होगा, फेमस का एंटोनिम्स क्या होगा। यदि इसका एंटोनिम्स हमें ना भी पता हो तो हमने एक सिंपल सी आपको ट्रिक बताई थी, पॉजिटिव निगेटिव कॉन्सेप्ट। क्या बताई थी, पॉजिटिव निगेटिव कॉन्सेप्ट। तो पॉजिटिव निगेटिव कॉन्सेप्ट से पहले देख लेते हैं, एफ्लुएंट मीन्स रिच होता है, कंसर्ट होता है, क्या होता है, कंसर्ट, होता है, ये होता है हमारा संगीत कला। क्या होता है? संगीत कला होती है। कंसर्ट क्या, क्या कहते हैं? कोर्स जो हमारे होते हैं कोर्स। नेक्स्ट हमारा ऑब्सक्योर दिया गया। ऑब्सक्योर मीन्स होता है अस्पष्ट, और क्वाइट मीन्स क्या होता है? क्वाइट मीन्स होती है शांति। तो एफ्लुएंट मीन्स रिच है, ये हमारा किस टाइप का वर्ड है? पॉजिटिव वर्ड है। कंसर्ट मीन्स होता है संगीत, संगीत यज्ञ होता है, तो ये भी हमारा पॉजिटिव वर्ड है। और हमने बताया था कहीं भी वर्ड हमारा ओ भी आ जाए, क्या आ जाए? ओ भी वर्ड आ जाए, इन सभी का क्या होता है? ये हम ये सभी हमारे किस टाइप के वर्ड होते हैं? ये सभी हमारे निगेटिव टिंज के वर्ड होते हैं। ये सभी हमारे निगेटिव टिंज के वर्ड होते हैं। ये सभी हमारे निगेटिव टिंज के वर्ड होते हैं। क्वाइट, क्वाइट मीन्स होता है शांत रहना। क्या होता है? क्वाइट मीन्स होता है शांत रहना। ये भी हमारा किस टाइप का वर्ड है? ये भी हमारा पॉजिटिव वर्ड है। क्या है? ये भी हमारा पॉजिटिव वर्ड है। तो हम क्या देखते हैं? फेमस। फेमस हमारा किस टाइप का वर्ड है? फेमस हमारा, फेमस हमारा किस टाइप का वर्ड है? फेमस हमारा, फेमस हमारा पॉजिटिव वर्ड है। क्या है? पॉजिटिव वर्ड है। क्या है? पॉजिटिव वर्ड है। तो इस एंटोनिम्स के पॉजिटिव वर्ड का एंटोनिम्स क्या होगा? निगेटिव होगा। क्या होगा? निगेटिव होगा। यदि निगेटिव होगा तो कौन सा आंसर सही होगा? सी आंसर सही होगा। क्या होगा? सी आंसर सही होगा। तो इस प्रकार से जो हमने आपको ट्रिक सिखाई हुई थी, ये ट्रिक हमारी यूजफुल होती है जब हमें मीनिंग की क्या है, जब हमें किसी भी वर्ड की मीनिंग ना पता हो तो हम उसका आंसर आसानी से निकाल लेते हैं। खेलते ही खेलते अपना आंसर निकाल लेते हैं। कुछ ही वर्ड होते हैं मात्र, ओनली कितने होते हैं, ये हमारे 70 वर्ड हैं जिसकी हमें प्रीफिक्स और सफिक्स की जानकारी होनी चाहिए। बस क्या है, ये हमारे सीक्वेंस से दिए हुए हैं 50 टू 60 वर्ड जो हम क्या कर सकते हैं, बस हमें केवल अंडरस्टैंडिंग लेनी है। एक बार ही उन वर्डों को देखना है, देखते ही देखते उन वर्ड की अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। यदि अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी तो सिनोनिम्स और एंटोनिम्स का क्वेश्चन कोई भी गलत नहीं होगा। इसका कौन सा आंसर सही होगा? सी आंसर सही होगा, क्योंकि फेमस का हमसे क्या पूछा गया था? एंटोनिम्स पूछा गया था। तो एंटोनिम्स पॉजिटिव का एंटोनिम्स क्या होगा? निगेटिव होगा। निगेटिव का एंटोनिम्स पॉजिटिव और पॉजिटिव का निगेटिव होगा। तो कौन सा आंसर सही होगा? सी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 20। क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 20 में क्या दिया गया है? इसमें दिया गया है अदर कंट्रीज ऑफ कंपेरेबल दिया गया है, ये दिया गया हमारा डिस्प्यूट। क्या दिया गया है? डिस्प्यूट दिया गया है। क्या दिया गया है? डिस्प्यूट दिया गया है। क्या दिया गया है? डिस्प्यूट दिया गया है। Size and exposure to information and communication technology ICT have adopted a decentralized organizational, organizational structure, liberal policies and a and a blank space dispute. तो हमने क्या बताया था, ये हमने कुछ कोलोकेशन आपको बताए थे, केवल हमने 12 से 13 वर्ड कोलोकेशन बताया था। हमने बताया था इस वर्ड में कभी-कभी ये हमारा स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है। तो हमने आपको बताया था डिस्प्यूट किसके साथ बताया था, डिस्प्यूट क्या बताया था हमने आपको बताया था, डिस्प्यूट के साथ कोलोकेशन क्या बताया था हमने आपको, डिस्प्यूट के साथ कोलोकेशन बताया था। कॉम्प्रिहेंसिव डिस्प्यूट होता है। क्या होता है? Comprehensive dispute, comprehensive, comprehensive, कॉम्प्रिहेंसिव डिस्प्यूट होता है। क्या होता है? कॉम्प्रिहेंसिव डिस्प्यूट होता है। कॉम्प्रिहेंसिव डिस्प्यूट होता है। कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस होता है। क्या होता है? कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस होता है। Comprehensive, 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 comprehensive insurance होता है। कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस होता है। क्या होता है? कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस होता है। क्या होता है? कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस होता है। तो इसमें क्या दिया गया था? इसमें हमारा दिया गया था डिस्प्यूट। क्या दिया गया है? इसमें हमारा दिया गया है डिस्प्यूट। यदि डिस्प्यूट दिया गया है तो हमने बताया था डिस्प्यूट के साथ किसका कोलोकेशन होना चाहिए? डिस्प्यूट के साथ किसका कोलोकेशन होना चाहिए? डिस्प्यूट के साथ कोलोकेशन होना चाहिए कॉम्प्रिहेंसिव का। किसका होना चाहिए? कॉम्प्रिहेंसिव का होना चाहिए। यदि कॉम्प्रिहेंसिव का होना चाहिए तो इसमें भी किसका का होना चाहिए? इसमें भी हमारा किसका होना चाहिए? कॉम्प्रिहेंसिव का होना चाहिए। किसका होना चाहिए? कॉम्प्रिहेंसिव का होना चाहिए। तो चार ऑप्शन में केवल एक ही ऑप्शन में कॉम्प्रिहेंसिव आया था, यही आंसर हमारा सही होगा। कौन सा आंसर सही होगा? C will be the correct answer of question number 20। Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किससे दिया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है कॉम्प्रिहेंशन से। किससे दिया गया है? ये हमारा कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन दिया गया है। हमें देखना है इसमें कॉम्प्रिहेंशन में क्या दिया गया है। हमने बताया था कॉम्प्रिहेंशन को सॉल्व करने की सिंपल सिंपल सी ट्रिक क्या होती है। इसमें क्या दिया गया है? इसमें दिया गया है cylinder sat from a while the telephone after Armansky hang hung up. तो इसमें बताया है, इसमें क्या बताया है? आफ्टर अरमानस्की, तो अरमानस्की हंग अप क्या है? टेलीफोन। तो इसमें बताया गया है cylinder sat for a while, कुछ समय के लिए। क्या दिया गया है? फॉर ए व्हाइल, कुछ समय के लिए वो क्या हो गया? That the telephone after Armansky hung up means क्या किया? सिलेंडर ने आर्मनेस्की का फोन काट देने के बाद वह कुछ समय के लिए बैठ गया। क्या हो? वह कुछ समय के लिए पकड़कर बैठ गया। तो क्या हो जाएगा? यहाँ पे दिया है, यहाँ पे दिया गया है for a while sat means क्या हो गया? वो बैठ गया। क्या हो गया? सेट मीन्स ए व्हाइल, कुछ समय के लिए। क्या हो गया? ए व्हाइल, कुछ समय के लिए वो बैठ गया। तो क्या होगा? टू बी होल्डिंग होगा या होल्ड होगा, होल्डिंग होगा और होल्ड्स होगा। तो हमने देखा इसमें हम क्या देखेंगे, इसमें हम ये देखेंगे ये सेट, सेट क्या हो गया? सिट सेट, सेट क्या हो गया? वर्ब की सेकेंड फॉर्म हो गई। क्या हो गई? वर्ब की सेकेंड फॉर्म हो गई। यदि वर्ब की सेकेंड फॉर्म हो गई तो ये किसमें स्ट्रक्चर चला गया? ये स्ट्रक्चर हमारा चला गया पास्ट में। यदि पास्ट में चला गया तो ये होल्ड्स नहीं होगा। क्या होगा? होल्ड्स नहीं होगा और होल्ड भी नहीं होगा। तो हम देखते हैं इसमें क्या होगा।
टू बी होल्डिंग होगा या होल्डिंग होगा। तो ए वाइल का स्ट्रक्चर हमें पता है क्या होता है, वाइल, ए वाइल का स्ट्रक्चर किसमें जाता है, वाइल का स्ट्रक्चर हमारा कॉन्टिन्यूअस एक्शन में चलता है। मीन्स क्या है, होल्डिंग द टेलीफोन, क्या है, उसने फ़ोन को क्या किया, होल्ड किया, पकड़ते हुए फ़ोन क्या है, होल्ड करते हुए फ़ोन को क्या है, होल्डिंग द टेलीफोन, टेलीफोन को पकड़ते हुए, उस समय क्या किया, टेलीफोन को पकड़ते हुए, होल्डिंग द फोन मीन्स क्या है, एक्शन हमारा कंटिन्यू है। यदि एक्शन कंटिन्यू है तो उसमें क्या आना चाहिए, आईएनजी आना चाहिए। तो कौन सा आंसर सही होगा, होल्डिंग द टेलीफोन, टेलीफोन को पकड़ते हुए क्या होगा, होल्डिंग द टेलीफोन। कौन सा आंसर सही होगा, C will be the correct answer of question number 24। तो यहाँ क्या आना चाहिए, होल्डिंग आना चाहिए। क्या होना चाहिए, होल्डिंग द टेलीफोन. क्या होनी चाहिए, holding the telephone after Arnski hang up. Means Slender ने, स्लेंडर ने अर्नेस्की का फोन काट देने के बाद क्या किया, होल्डिंग द फोन, फोन को होल्ड किया। She went to her work, वह अपने काम के लिए चला गया। She went to her work, वह अपने काम के लिए चला गया। Corner in the living room, living room के कॉर्नर में, लिविंग रूम के कॉर्नर में वह अपने काम के लिए चला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट दिया गया है, नेक्स्ट हमारा यहाँ से दिया गया है, इसमें दिया गया है लुक्ड एट द नोट्स, उसने क्या किया, नोट्स को देखा। तो यहाँ से हमारा सेंटेंस क्या हो गया, एंड हो गया। क्या हो गया, यहाँ से सेंटेंस एंड हो गया। तो हमने क्या बताया था, यहाँ पे हमारा क्या आया है, लुक्ड, क्या आया है, लुक्ड आया है। और यहाँ पे क्या आया था, वेंट, क्या आया था, वेंट आया था। यहाँ पर क्या आया है, लुक्ड, और यहाँ पे क्या आया था, वेंट आया था। तो हमने बताया था एंड, एंड, बट, एक्सेप्ट और देन, ये हमने वर्ड बताए थे। ये क्या होते हैं, ये हमारे पैरेलल वर्ड होते हैं, ये पैरेलल एक्शन को बताते हैं। तो इसमें क्या आया है, वेंट आया है। क्या आया है, वेंट आया है। वर्ब की सेकेंड फॉर्म आई है। यदि वर्ब की सेकेंड फॉर्म आई है तो हम एंड, बट, एक्सेप्ट और देन से जब हम सेंटेंस को ऐड करेंगे, जोड़ेंगे, तो लास्ट में भी क्या आना चाहिए, वर्ब की सेकेंड फॉर्म ही आनी चाहिए, वर्ब की सेकेंड फॉर्म ही आनी चाहिए। तो हमने जैसे ही इसमें देखा लुक्ड, लुक्ड क्या आया है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म आई है। वर्ब की सेकेंड फॉर्म वर्ब की सेकेंड फॉर्म से मैच हो गई, तो इसमें क्या आएगा, एंड आएगा। क्या आएगा, क्योंकि एंड ही हमारा ऐसा कंजंक्शन है जो हमारी पॉजिटिव डिटेल्स को क्या करता है, ऐड करता है। क्या करता है, पॉजिटिव डिटेल्स को ऐड करता है और सेम स्ट्रक्चर में ऐड करता है। यदि इसके पहले यहाँ पे क्या होना चाहिए, एंड होना चाहिए। यदि इसके पहले वर्ब की सेकेंड फॉर्म आई है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म हमने क्या देखा, वेंट देखा। क्या देखा, सेकेंड फॉर्म हमने वेंट देखा, तो एंड के लास्ट में भी क्या आनी चाहिए, वर्ब की सेकेंड फॉर्म ही आनी चाहिए। देखो सेकेंड फॉर्म ही आई है, तो क्या होना चाहिए, देखते ही देखते हम अपने आंसर पर जा सकते थे। इसमें क्या होना चाहिए, एंड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एंड होना चाहिए। A will be the correct answer of question number 22। Next question दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, इसमें आना चाहिए होल्डिंग, ऑप्शन नंबर ए में आना चाहिए होल्डिंग, ऑप्शन बी में क्या आना चाहिए, एंड आना चाहिए। और क्या दिया है, and looked at the notes, और नोट्स को देखते हुए she had pinned up on the wall, means उन नोट्सों को देखा जो उसने दीवार में चिपकाए हुए थे, पिंड अप द वॉल जो अपने दीवार पर चिपकाए हुए थे, and the papers she had, और जो उसके पेपर्स थे, जो उसके पेपर्स थे, शी हैड मॉन्डेड या टैक्ट, स्टैक्ट और क्या होगा, सिलेक्ट, क्या सिलेक्ट किया उसने, क्या किया, सिलेक्ट किया। तो क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे हेड के साथ क्या आनी चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। तो तीनों में थर्ड फॉर्म दिया हुआ है, तो इसमें क्या होगा, हमने बताया था सिलेक्ट होता है, क्या होता है, सिलेक्ट, सिलेक्ट क्या होगा यहाँ पे, सिलेक्ट, सी हैड सिलेक्ट क्या होगा, सिलेक्ट ऑन द डेस्क, उसने जो डेस्क पर लटकाए हुए थे, क्या दिया गया था, सिलेक्ट मीन्स क्या होता है, लटकाना, क्या होता है, लटकाना, क्या होता है, सिलेक्ट मीन्स होता है लटकाना। तो जो उसने अपने दीवार पर पेपर लगाए हुए थे, चिपकाए हुए थे, और मेज पर क्या किया था, और ऑन the desk, desk में उसने क्या किया है, लटकाए हुए थे, क्या किए हुए थे, लटकाए हुए थे। तो सिलेक्ट मीन्स होता है लटकाना, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, सिलेक्ट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, what she had managed to collect, जो उसने अपने सभी सभी कागजों को, सभी कागज, कागज को क्या किया था, सभी हमारे पेपर्स को जो कलेक्ट किया था, वाज मोस्टली प्रेस कटिंग, उसमें से सभी most of the, most of the उसमें यानी कि ज़्यादातर उसमें क्या थे, प्रेस की कटिंग थी, ज़्यादातर उसमें क्या थे, प्रेस की कटिंग थी, एंड आर्टिकल्स प्रेस की क्या थी, जो, जो उसने अपने पेपर कलेक्ट किए हुए थे उसमें सबसे ज़्यादा, ज़्यादातर क्या थी, मोस्टली प्रेस कटिंग थी, उसमें से सबसे ज़्यादा प्रेस कटिंग थी, और क्या था, आर्टिकल फ्रॉम द इंटरनेट, और इंटरनेट से क्या किए हुए थे, इंटरनेट से हम क्या करते हैं, कोई भी जानकारी हम इंटरनेट से निकालते हैं तो क्या करते हैं, अपलोड करते हैं या क्रॉप करते हैं। अपलोड तो तब करते हैं जब हम कोई जानकारी अपलोड करना मीन्स गूगल पर अपलोड करते हैं और गूगल को देते हैं। तो इसमें क्या है, हम तो निकाल रहे हैं, उसमें से जानकारी निकाल रहे हैं, प्रेस, प्रेस कटिंग से जानकारी निकाल रहे हैं, क्रॉप करके जानकारी, कट करके जानकारी नहीं निकलेगी। क्या करेंगे, इंटरनेट से डाउनलोड करेंगे। क्या करेंगे, इंटरनेट से डाउनलोडेड करेंगे। क्या करेंगे, डाउनलोडेड करेंगे। क्या करेंगे, डाउनलोडेड। क्या होगा यहाँ पे, डाउनलोडेड होगा। क्या होगा यहाँ पे, होगा डाउनलोडेड। क्या होगा, डाउनलोडेड मीन्स उसमें से जो जानकारी आपने कलेक्ट की थी पेपर्स की, उसमें से ज़्यादातर क्या थी, प्रेस कटिंग थी, और इंटरनेट से जो डाउनलोड किए हुए लेख थे उसमें से सबसे ज़्यादा लेख क्या थे, आर्टिकल सबसे ज़्यादा लेख क्या थे, जो उसमें सबसे ज़्यादा लेख कहाँ से कनेक्ट कलेक्ट किए हुए थे, वो कहाँ से कलेक्ट किए हुए थे, प्रेस कटिंग से और इंटरनेट से जो डाउनलोड किए हुए थे वहीं से लेख को लिखा गया था, वहीं से सबसे ज़्यादा लेख मिल रहे थे।
शी टुक द पेपर्स, उसने पेपर्स लिए, एंड ड्रॉप्ड, क्या हो गया? एंड ड्रॉप्ड हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, एंड ड्रॉप्ड क्या हो गया है? एंड ड्रॉप्ड। तो यहाँ पे हमें देखना है, सिंपल सा आंसर इसका हम निकाल सकते हैं, एंड ड्रॉप्ड। यहाँ पर क्या हो गई? ड्रॉप्ड हमारी क्या हो गई? वर्ब। क्या हो गई? वर्ब। क्या हो गई? वर्ब। वर्ब को यहाँ पे क्या देना चाहिए? ऑब्जेक्ट। यहाँ पे क्या होगा? वर्ब और प्रपोजिशन के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट आता है। क्या आता है? ऑब्जेक्ट आता है। तो जैसे ही हमने देखा ड्रॉप्ड हमारी क्या है? वर्ब है, और वर्ब और प्रपोजिशन के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट आता है। यदि यहाँ पे ऑब्जेक्ट आएगा तो हमारे सब्जेक्ट आंसर नहीं हो सकते, तो हमारे बी और सी आंसर नहीं हो सकते, इवन हमारा दैट भी नहीं हो सकता। क्या होता है? दैट भी नहीं हो सकता है। तो हम इसमें क्या देखते हैं? क्रॉप्ड। यहाँ पे क्या दिया गया? पेपर्स। क्या दिया गया है? पेपर्स। पेपर्स का ऑब्जेक्ट क्या होगा? हो जाएगा देम। क्या हो जाएगा? देम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? देम हो जाएगा। तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा? ए आंसर सही हो जाएगा। कौन सा आंसर सही हो जाएगा? ए आंसर सही हो जाएगा। कौन सा आंसर इसका सही होगा? इसका ए आंसर सही होगा। तो आज के लिए ये 25 के 25 क्वेश्चन हमने सॉल्व करवाए। आप सभी लोगों को अपना स्कोर बताना है। यदि इसके पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर जाकर Career adda 121 से इसकी टेलीग्राम भी, टेलीग्राम पर भी ये अपलोड कर दी जाती है, जो आप 2 से 3 मिनट में इसका रिवीजन कर सकते हैं। तो मिलेंगे कल नई एनर्जी और नए प्रैक्टिस सेट के साथ। जय हिंद।